हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। द हिंदू का आर्टिकल है टाइम फॉर industry 4.0। अगर हमने MSME Sector में industry 4.0 की टेक्नोलॉजीज़ को अडॉप्ट किया तो उसकी एफिशिएंसी और कॉम्पिटिटिवनेस इंक्रीज हो जाएगी, ऐसा आर्टिकल कहता है। तो इस लेक्चर के माध्यम से हम लोग कंप्लीट डिटेल में एनालिसिस करेंगे कि industry 4.0 टेक्नोलॉजीज़ क्या होती हैं और हमारे MSME Sector को ये किस तरह से बूस्टअप कर सकती हैं, उसका कंप्लीट में एनालिसिस किया जाएगा इस वीडियो के माध्यम से। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको मैं बता देता हूं कि industry 4.0 है क्या। इस टर्म को सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया गया था जर्मन गवर्नमेंट के द्वारा 2011 में। अब इसमें कौन-कौन सी चीज़ें इंक्लूड होती हैं? यह आपकी एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग आपकी इसमें इंक्लूड होगी, internet of things, cyber physical system, augmented reality, virtual reality and data analytics. जो कंप्यूटर के द्वारा हम लोग आजकल बहुत सारा डाटा को एक एक्सप्लेट करते हैं, उसमें से जो बिग डाटा आप देखते हैं, ये सारा कुछ आपका industry 4.0 में इंक्लूड किया जाता है। अब इससे होगा क्या, आपके जो सेंसर्स हैं उनकी जो कॉस्ट है वो रिड्यूस हो सकती है, ट्रांसमीटर की कॉस्ट रिड्यूस हो सकती है, और क्लाउड के थ्रू आप देखते हैं ना कि क्लाउड के थ्रू बहुत सारा जो डाटा है उसकी जो प्रोसेसिंग है वो बहुत अच्छे से की जा सकती है और उसको ऑपरेशनल एक्टिविटीज़ में इस्तेमाल किया जा सकता है। अब देखिए, इसमें डिफरेंट कंट्रीज़ ने इसे डिफरेंट डिफरेंट नाम दिया है। यूएस कॉल it industry 4.0 को इसमें बोलते हैं वो smart manufacturing, China call it made in China 2025, और इंडिया कहता है मेक इन इंडिया और डिजिटल इंडिया। ये सारा कुछ industry 4.0 ही है जिसके बारे में डिफरेंट कंट्रीज़ ने अपने अपने नाम इसे दिए हैं। अब इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे कि इसमें MSME Sector जो हमारा है उसको किस तरह से बूस्टअप किया जा सकता है। राइट, अब मैं बात करता हूं MSME Sector में। अगर मैं इंडिया के बारे में देखें तो यहाँ पर MSME Sector को इंडिया का बैकबोन कहा गया है। इंडिया का इसमें जो MSME Sector है वो 95% और जो इंडस्ट्रीज है वो MSME Sector को बिलोंग करती है। MSME Sector का फुल फॉर्म है micro small and medium enterprises. इसमें तीन पार्ट्स में इसको डिवाइड किया गया है। मैं अभी आपको आगे के लेक्चर में बताऊंगा कि MSME Sector होता क्या है, किस तरह से ना गवर्नमेंट ने इन्हें माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस में डिवाइड कर रखा है। अगर इसमें प्रोडक्शन की बात कर रहा हूँ तो टोटल जो प्रोडक्ट किया जाता है इंडिया में उसका 45% टोटल मैन्युफैक्चरिंग किस में होती है, MSME सेक्टर्स में होगी। और जो एम्प्लॉयमेंट देता है आपके जो वर्क फोर्स है सबसे ज़्यादा इसमें 40% वर्क फोर्स MSME Sector में काम करती है। अगर जीडीपी के कंट्रीब्यूशन में बात करें MSME Sector का तो इकोनॉमिक सर्वे 2020 और 21 के अकॉर्डिंग 30% जीडीपी में कंट्रीब्यूशन रहता है MSME Sector का। अब हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं कि MSME Sector होता क्या है, किस तरह से गवर्नमेंट ने MSME Sector को डिवाइड कर रखा है। देखिए, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर इस स्लाइड में आप देख रहे हैं ये गवर्नमेंट का डाटा है, गवर्नमेंट की साइट में आपको मिल जाएगा। तो MSME Government of India has enacted the micro small and medium enterprises development act 2006 के अकॉर्डिंग उन्होंने MSME Sector को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है। सबसे पहले ऐसी इंडस्ट्रीज ऐसी इंडस्ट्री जो मैन्युफैक्चरिंग करती हैं, प्रोडक्शन करती हैं और प्रोसेसिंग मीन्स कुछ चीज़ें बनाती हैं या उसका प्रिजर्वेशन करती हैं गुड्स का, तो उसको पहले पार्ट में रखा गया है। और जो दूसरा वाला रखा है जो सर्विसेज प्रोवाइड करती है, कोई भी इन्वेस्टमेंट है उसमें इक्विपमेंट और सर्विसेज प्रोवाइड करेगी तो सर्विस सेक्टर होगी, वो भी MSME के अंदर आएगी। तो दो टाइप की होगी, जो बना रहा है और जो सर्विसेज दे रहा है। अगर सबसे पहले मैं बात करूं तो माइक्रो एंटरप्राइजेस इस एक्ट के अकॉर्डिंग क्या है, माइक्रो एंटरप्राइजेस कौन सी वाली जो प्रोडक्शन, प्रोसेसिंग और प्रिजर्वेशन में इंक्लूड होती हैं, उनका जो प्लांट में इन्वेस्टमेंट है, मशीनरी में इन्वेस्टमेंट है, उसका जो इन्वेस्टमेंट होना चाहिए वो 25 लाख से नीचे होना चाहिए। अगर 25 लाख से नीचे नहीं है तो वो जो इंडस्ट्री है वो दूसरे में इंक्लूड किया जाएगी। तो माइक्रो एंटरप्राइजेस कौन सी होगी जिनका जो इन्वेस्टमेंट है मशीनरी में है, प्लांट में है, वो 25 लाख से कम है। दूसरा, अगर मैं स्मॉल एंटरप्राइजेस की अगर मैं बात करूं तो उनका 25 लाख से ज़्यादा होना चाहिए, बट क्या होना चाहिए, 5 करोड़ से कम होना चाहिए। मीडियम एंटरप्राइजेस वो एंटरप्राइजेस हो जाएंगे जिनका 5 करोड़ से ज़्यादा होगा बट 10 करोड़ से कम होगा। तो ये आपकी पहली वाली कैटेगरी में इंक्लूड हो जाएंगे जिसमें प्रोडक्शन, प्रोसेसिंग और प्रिजर्वेशन ऑफ गुड्स इंक्लूड होता है। उसके अलावा दूसरा हमारा सर्विस सेक्टर में आता है। सर्विस सेक्टर में भी हमारी MSME Sector को डिवाइड किया गया है। सबसे पहले हम लोग माइक्रो एंटरप्राइजेस वो एंटरप्राइजेस होंगी जिसमें investment in equipment does not exceed 10 lakhs, 10 lakh से ज़्यादा उनका इन्वेस्टमेंट नहीं होना चाहिए, तो उसको बोल रहे हैं माइक्रो एंटरप्राइजेस। जिनका 10 लाख से ऊपर है बट एक्सीड कर रहा है 2 लाख से कम, 2 करोड़ से कम सॉरी, तो उसे बोलते हैं हम लोग स्मॉल एंटरप्राइजेस। और तीसरा है आपका मीडियम एंटरप्राइजेस जिसमें उनका जो इक्विपमेंट है, इन्वेस्टमेंट इन इक्विपमेंट 2 करोड़ से ज़्यादा होगा बट एक्सीड 5 करोड़ से नहीं करेगा। तो यहाँ पर दो टाइप की कैटेगरीज आपको MSME Sector की दिखाई देती हैं। ये गवर्नमेंट डाटा से लिया गया है और गवर्नमेंट ने इस तरह से MSME Sector को डिवाइड कर रखा है। अब सबसे पहली चीज़ है, हम लोग यहाँ पर चैलेंजेस क्या आ रहे हैं इंडिया के लिए, तो आपको मैंने बता दिया। तो इसमें चैलेंजेस क्या हो सकते हैं और सॉल्यूशन क्या हो सकते हैं कि किस तरह से MSME Sector को और बूस्टअप किया जा सकता है। industry 4.0 की टेक्नोलॉजीज को हम लोग इसमें अगर इंक्लूड करते हैं MSME Sector में तो किस तरह से वो बेनिफिट कर सकता है और अभी क्या चैलेंजेस है उसको हम लोग देखते हैं। सबसे पहली बात है जो MSME Sector है, लोगों को इसके बारे में, MSME Sector के लोगों को इसमें अवेयरनेस बहुत ज़्यादा कम है, किस तरह से उसको इस्तेमाल किया जा सकता है, तो अवेयरनेस की काफ़ी ज़्यादा कमी है। दूसरा, अगर हम बात करते हैं, वे सोचते हैं कि ये जो टेक्नोलॉजीज हैं उनके जो वर्कर कल्चर है उसको डिस्टर्ब कर सकती हैं, उनको डिमोलिश कर सकती हैं जो एग्जिस्टिंग वर्क सिस्टम है उनका, राइट।
MSME will need to make major financial investment to adopt industry. अब इसमें क्या करना पड़ेगा, MSME Sector को फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट को अडॉप्ट करना पड़ेगा, चेंजेस करने पड़ेंगे। अब देखिए सॉल्यूशन क्या हो सकते हैं। Any new technology to be adopted, organisation requires a positive organisational cultures and support of the people. सबसे पहले चीज़ें आपको अवेयरनेस इंक्रीज करवानी पड़ेगी और पॉजिटिव ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर को इसमें लाना पड़ेगा। अब जैसे evidences of sensor and WiFi network अगर बात करूं तो integrated with old machine like lathes and mills will improve performance of MSME, so develop their own vision of industry 4.0। Simple सी बात है, अगर वाईफाई इन सारी नेटवर्क को हम लोग इंक्लूड कर सकते हैं मिल्स में तो वहाँ पर का जो डेवलपमेंट है वो और अच्छे से हो सकता है, right. They want to adopt, identify relevant tool and practices for they need for the such a tailor. Means MSME Sector को एक खुद का अपना एक वर्जन लाना चाहिए industry 4.0, किस तरह से उन टेक्नोलॉजी को अपने में इस्तेमाल करना चाहिए, तो उनका एक खुद का वर्जन होना चाहिए। अगर मैं ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स के बारे में बात करूं तो अभी रिसेंटली 2019 और 20 के बारे में बात करूं तो इंडिया आया है आपके फोर्टी एट्थ रैंक में, टॉप 50 कंट्रीज के अंदर आ चुका है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स। इसके अंदर इंडिया ने इस बार 28,000 से ज़्यादा पेटेंट फाइल किए हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। इस चीज़ को हमने इंक्लूड करना चाहिए MSME Sector में, और हमारे जो MSME Sector है वो एम्ब्रेस कर सकता है industry 4.0 को और विदाउट हेजिटेशन, तो इसे कंप्लीट करना चाहिए। और हमारे जो कंट्री में MSME Sector का इतना बड़ा कंट्रीब्यूशन है उसको बूस्टअप जरूर मिलेगा अगर हम लोग ये सारी चीज़ें करते हैं। Thank you so much for joining with me, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।